एक जो है वो ये वाला ड्रेस है। तो इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे और ड्रेस डिज़ाइनिंग की कंप्लीट डिटेल्स जो है वो इसके अंदर मैं आपको बताऊंगी। तो ये ये वाला ड्रेस है, ठीक है, वेलवेट में बेसिकली। और सेकंड ड्रेस जो है वो ये काफ़ी ड्रेसेस पे हम डिस्कस करेंगे, लेकिन मेन मेन जो है मैं आपको विंटर कलेक्शन की ड्रेस कलेक्शन जो है ना, ड्रेस डिज़ाइनिंग बताऊंगी। और ये वाला जो है ये खद्दर में है, ठीक है, और मस्टर्ड के ऊपर ब्लैक जो है ना, ये मैं आपको पूरी डिटेल बताती हूँ, तो आपने पूरी वीडियो देखनी है। चलें जी, वीडियो स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? Welcome to Muskan miracles. आज की वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है और जैसे कि आपको ये थोड़ा बहुत नज़र आ रहा है कि वीडियो किससे रिलेटेड होगी। हाँ जी जी, मोस्ट अवेटेड वीडियो और मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है, तो हम जी स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इस वीडियो में हम ड्रेस डिज़ाइनिंग को डिस्कस करेंगे, विंटर स्टफ़ पे मैं आपको पहले बताऊंगी और इंशाल्लाह देखते हैं अगर वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है तो इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। तो चलें जी, सबसे पहले मैं आपको ना ख़ुद जो मैंने एक ड्रेस बनवाया था वेलवेट का, आ, जो पार्टी वेयर के लिए है, वहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो वहाँ से मैं आपको पहले बताना शुरू करूँगी कि उसके ऊपर आप कैसे ड्रेस डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ जो हैं वो खद्दर के ड्रेसेस भी इंक्लूडेड होंगे, कुछ डेली यूज़ के, कुछ आ, जो है लाइक जॉब अगर कोई कर रहा है तो वहाँ पे पहन के जा सकती हैं, ठीक है। तो चलें जी, सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे इस वेलवेट के ड्रेस से। जी गाइस, तो सबसे पहले जो है इसको मैंने हैंग कर दिया आप लोगों को दिखाने के लिए। अब ये कलर क्या है, ये जो है ना पर्पल कलर का बड़ा बारीक सा मज़े का वेलवेट था। सबसे पहले आपने ना वेलवेट की चॉइस बहुत अच्छी करनी है। आ, मार्केट में डिफरेंट तरह की वेलवेट अवेलेबल है, आपने अच्छी क्वालिटी की एक वेलवेट ले लेनी है, बिकॉज़ अगर आपने उसके ऊपर ये प्रॉपर काम करवाना है तो फिर डेफिनेटली आपको जो है ना अच्छी वेलवेट चाहिए। अदरवाइज़ अगर आप इतना महंगा काम ऊपर करवा लेंगे और वेलवेट भी अच्छी नहीं होगी तो उसका फ़ायदा ही नहीं है। चलें, ये मैं आपको करीब से दिखा देती हूँ। ये वेलवेट है, ठीक है। डे लाइट में आपको अच्छी नज़र आ रही होगी और नीचे आपको और ड्रेसेस नज़र आ रहे होंगे, वो भी उस पर भी आते हैं। अच्छा जी, तो ये सबसे पहले इसकी नेक नेक लाइन पे कढ़ाई हुई हुई है। ये मैंने वेलवेट का ड्रेस लिया था और इसके ऊपर जो कढ़ाई हुई हुई है ये मैंने बता दूंगी कहाँ से करवाई थी। और ये सारी जो है ना सिल्वर कलर में मैंने इनको ना मैंने बुटीक पे जाके उनको डिज़ाइन सेलेक्ट कर लिया था, उनको बता दिया था। ऑल्दो अभी मेरी ये भी रिक्वायरमेंट थी कि ये बीच में से ये चीज़ इसके अंदर ना हो, यहाँ पे भी कटिंग हो जाए या जो भी यहाँ पे बटन्स वगैरह लग जाए, बिकॉज़ ये बीच में थोड़ा सा ना मुझे इतना पसंद नहीं आया था, अदरवाइज़ बहुत फिट बनाया उन्होंने। अच्छा, ये शर्ट की ना नेक लाइन है और आप देख सकते हैं कि छोटे छोटे जो है ना ये इसको जो अगर हम टिपिकल लैंग्वेज में बोलें तो इसको कहा जाता है, जो वो अपनी टर्म में बताते हैं टेलर्स, वो कहते हैं कि छट्टा लगा देंगे। तो ये थोड़ा हैवी वाला छट्टा है, क्यों? क्योंकि इसके अंदर सिंगल मोती के साथ ना ये वाला एक फूल वाला मोती भी आ रहे हैं, ये जो आपको ये वाला नज़र आ रहा है, ठीक है। तो ये भी आ रहे हैं। दुपट्टे के ऊपर ना सिंपल छट्टा है, उसके ऊपर प्रॉपर मोती नहीं है। अच्छा, ये शर्ट है और शर्ट के एंड पे दामन में भी, सॉरी, दामन में भी ये प्रॉपर जो है ना यही वाला पैच लगा हुआ है, ठीक है। इसको मैं आपको रख के भी दिखाती हूँ। स्लीव्स की तरफ आ जाते हैं। स्लीव्स की अगर हम बात करें तो स्लीव्स स्टार्ट होते हैं तो बिल्कुल प्लेन है, आगे फिर सिंगल छट्टा है और उसके बाद जो है ना स्लीव्स के एंड पे भी ये वाला डिज़ाइन है, ठीक है, जो एक ही कॉमन डिज़ाइन है जिसके ऊपर है। करीब से आप लोग बेशक इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। Yes, now you can take the screenshot as well. और अब मैं आपको ना इसको, इसका ट्राउज़र भी दिखाती हूँ, जामावार का ट्राउज़र है जो ये आपको नज़र आ रहा है, और दुपट्टा भी दिखाती हूँ। जी गाइस, तो ये जो है शर्ट है और शर्ट के एंड पे जैसे मैं आपसे डिस्कस कर रही थी तो ये जो है ना इसका दामन है, ठीक है। बहुत मज़े का बनाया है, बहुत नीट बनाया है इन लोगों ने और जैसे मुझे रिक्वायरमेंट थी वैसा ही बना है। एंड में मैं आपको इसकी सारी डिटेल्स, स्टिचिंग की कॉस्ट और इसकी जो है ना कढ़ाई कराने की जो कॉस्ट है वो सब बता दूँगी। और ये देखें पाइपिंग जो है ना यही साथ सिल्वर ही पाइपिंग भी हुई हुई है, बड़ी नीट, बहुत अच्छी। ऑल्दो ये ड्रेस जो है ना मेरा दो साल पुराना है, स्टिल जो है ऑब्वियसली इसको कभी-कभी पहना जाता है, पार्टी वेयर के लिए है, तो इसलिए मैंने इसको बहुत संभाल के भी रखा हुआ है, तो अच्छी क्वालिटी में, ठीक है। अच्छा जी, तो ये शर्ट होगी। अब आपकी मर्ज़ी, आप जिस स्टाइल में मर्ज़ी इसको सिलवा लें, आप चाहें तो फ़्रॉक बनवा लें, चाहे शर्ट बनवा लें। शर्ट वैसे बहुत अच्छी लगती है। और ये स्लीव्स मैं दोबारा दिखा देती हूँ, चलें। ओके गाइस, तो अब जल्दी से मैं आपको इसका ट्राउज़र भी दिखा देती हूँ, इससे पहले कि एक ड्रेस की वीडियो इतनी लंबी हो जाए। अब ये जो ट्राउज़र है ना, आपकी मर्ज़ी, आपने जिस स्टाइल में इसको सिलवाना है, ठीक है, that is up to you. मैं आपको इसकी क्वालिटी दिखा रही हूँ और कॉम्बिनेशन चेक करें, बहुत मज़े का जामावार में ट्राउज़र उन्होंने मैच किया था। अब ये मज़े की बात यह है कि वो आप अपनी मर्ज़ी से भी उनको बता के आ सकते हैं, उनके पास ऑलरेडी क्वालिटीज़ पड़ी हुई होती हैं, आपको पता ही होगा हर बुटीक पे हर टेलर जो है ना आपको डिफरेंट वेराइटीज़ बता देते हैं। तो मुझे ये अच्छा लगा था कि प्लेन के बजाय ये जो है ना प्रिंटेड में इस तरह का बहुत अच्छा लगता है। तो ये साथ मैचिंग भी बहुत अच्छी इसकी हो रही है। तो ये हो गया जी इसका ट्राउज़र। अब आते हैं दुपट्टे की तरफ, जो कि मैंने बिल्कुल प्रेस नहीं किया, अभी मैंने इनको अंदर से निकाला है। मैं इनको शॉपर्स में बेसिकली ना पैक करके रखा हुआ है। और इनको रखने का तरीका भी क्या है कि आपने अच्छे से कोई शॉपिंग बैग्स लाइक वो जो होते हैं ब्रांडेड लेके ना, तो उनके अंदर अलग से शर्ट रखें, अलग से ट्राउज़र रखें, because जो है ना इसका काम जो है वो वरना उसके ऊपर कलर उसका चेंज होना शुरू हो जाता है, थोड़ा आ, कलर ख़राब हो जाता है। ऑल्दो मेरा थोड़ा सा हल्का सा हो रहा है, बट मेरा दो तीन साल पुराना ड्रेस है, लेकिन फिर भी इसको आ, क्योंकि ये शाम के फंक्शन के लिए बेस्ट रहता है ना डार्क कलर, तो इसलिए फिर ज़्यादा अच्छा रहता है, नहीं इतना पता चलता। ओके जी, बहुत बातें होंगी जी। आते हैं दुपट्टे की तरफ, जो कि मैंने बिल्कुल प्रेस नहीं किया। आपको मैं जस्ट एक हिंट देने के लिए, एक तो इसके अंदर पाइपिंग जो है ये हुई हुई है पर्पल कलर की, because purple dress के साथ मैचिंग के लिए मैं इसको खोल के भी दिखा देती हूँ। अच्छा जी, तो माजरत जी, इस प्रेस बिल्कुल नहीं हुआ हुआ। अच्छा, ये छट्टा मैं जो आपको बता रही थी, ये वाले जो एक एक ये लगे हुए हैं ना, ठीक है, तो ये छट्टा उसको बोला जाता है उनकी टर्म में, टेलरिंग टर्म में। और ये जो है पाइपिंग अंदर की तरफ जो हुई और बाहर इसका बड़ा अच्छा सा आ रहा है। तो ये दुपट्टा लाइट है because dress जो है वो मोटा है, और अब आपको पता है कि वैसे भी पार्टी वेयर के लिए और फंक्शंस में ना हम लोग दुपट्टा जो है वो रेशमी यूज़ करते हैं तो इसलिए दुपट्टा ऐसा है और ये हो गया जी शर्ट और ये हो गया ट्राउज़र, ठीक है। तो I hope मैंने आपको फुल एक्सप्लेन कर दिया है। तो चलते हैं जी नेक्स्ट ड्रेस की तरफ। जी गाइस, उस जो अभी मैंने आपको प्रीवियस ड्रेस दिखाया है ना, उसकी जो है इसकी स्टिचिंग कॉस्ट भी ज़्यादा होती है because velvet है तो टू थाउजेंड तक स्टिचिंग कॉस्ट हो जाती है। It varies from tailor to tailor, ठीक है। तो इसमें आपने करना वो परेशान नहीं होना। I think so seven to eight thousand में ये अब जो है ना, ऑब्वियसली आपको पता है कि दो तीन साल पहले के मैं आपको रेट्स बता रही हूँ, तो अब टेन थाउजेंड तक आपको आराम से ना जो है बन जाएगा। वैसे सेवन टू एट में भी I think so बन सकता है, ठीक है। चलें जी, हाँ चलते हैं सेकंड ड्रेस की तरफ। ये ना आ, मैं आपको ड्रेस डिज़ाइनिंग इसलिए आइडिया दे रही हूँ, मैंने ये स्टिच जो है ना रेडीमेड शर्ट ली थी, I think कहाँ से थी, हाँ जी एथनिक की थी शायद। तो इसके अंदर ना ये खदर में है शर्ट। मैं आपको कॉम्बिनेशन बताना चाह रही हूँ कि अगर आप ख़ुद से जो है ना चीज़ों को बनाना चाह रहे हैं या ख़ुद से कोई ड्रेस डिज़ाइनिंग करना चाह रहे हैं तो आपको ना ये बहुत हेल्पफुल होगी। अच्छा जी, सबसे पहले इसकी अगर हम बात करें, कलर मस्टर्ड है और ऊपर ब्लैक कलर का जो है ना आपके पास कॉम्बिनेशन बना हुआ है, ब्लैक और आ, इसका मस्टर्ड का। अच्छा, सेकेंडली मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि इसके साथ जो है ना ट्राउज़र दुपट्टा वो आप ब्लैक ही यूज़ करें, वो आराम से प्लेन ब्लैक होना चाहिए because shirt जो है ना फुल्ली इसके ऊपर पैचेस लगे हुए हैं और इसको प्रेस करने में बहुत ध्यान कीजिएगा, जो कि अभी मैंने इसको प्रेस करने लगी हूँ, पहनना है मुझे इसलिए तो मैंने सोचा ड्रेस डिज़ाइनिंग भी साथ ही जो है ना वीडियो शूट कर लेते हैं। अच्छा जी, बहुत बातें हो गई। ये देखें जी, सबसे पहले इसका स्टाइल आप देख लें। अब मैं इतना बोलूँगी नहीं, आप लोग खुद ही देखते जाएँ क्या स्टाइल है। इस तरह का स्टाइल, आप इस तरह का गला बनवा सकते हैं। बटन्स बहुत अच्छे हैं। अब ये क्या है, एक ऊपर एक नीचे, वैसे ऑलमोस्ट बराबर बराबर ही हैं। ये हिल जाते हैं ना ऑब्वियसली, तो फिर इसलिए थोड़ा सा ना जैसे कि ये, तो ये बटन्स दो दो करके ना के ऊपर ब्लैक कलर का ये कपड़ा लगा के तो ये लगाए हुए हैं, ठीक है। यहाँ से आपको नज़र आ गया, ये क्लियर है। अच्छा जी, अब हम आते हैं, तो ये पैचेस लगे हुए हैं जी गाइस। तो ये जो पेस्टेड पैचेस होते हैं ना, अब मुझे एग्जैक्टली इनका जो है ना नाम बिल्कुल माइंड में नहीं आ रहा, तो आपने ये ये लगवा सकते हैं किसी भी खदर के ड्रेस पे, मस्टर्ड कलर पे ब्लैक कलर बहुत फिट लगेगा। और भी बहुत से कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, ऑरेंज और ब्लू बहुत अच्छा हो सकता है। मैं आपको अभी एक ऑरेंज और ब्लू भी दिखाऊंगी अपना। अच्छा जी, अब देखते हैं इसकी स्लीव्स की तरफ आते हैं। तो ये हैं जी प्लेन स्लीव्स हैं और उसके बाद जो है ना फिर यहाँ पे तीन पट्टियाँ जो है ना ब्लैक कलर की लगी हुई हैं। तो ये भी बहुत फिट एक कॉम्बिनेशन बन सकता है कि अगर आप इस तरह की डिज़ाइनिंग करवा लें, ठीक है। अब इसके साथ ना ऑब्वियसली दुपट्टा और या आप स्ट्रॉलर ब्लैक ले लें, because खदर का ड्रेस है तो ऑब्वियसली सर्दियों में ज़्यादा प्रेफर किया जाएगा पहनना। तो जो है ना इसके साथ आप प्लेन ब्लैक ट्राउज़र ले लें और प्लेन ही जो है ना ब्लैक स्ट्रॉलर ले लें, या फिर आप दुपट्टा भी यूज़ कर सकते हैं, it is up to you. सर्दियों में वैसे स्ट्रॉलर्स जो है ना ज़्यादा बेहतर रहते हैं। तो चलें जी, ये हो गया सेकेंड ड्रेस। I hope कि आपको अच्छी समझ आ गई होगी।
चलते हैं जी थर्ड ड्रेस की तरफ। ओके गाइस, अब आते हैं थर्ड ड्रेस की तरफ। असल में ना ये मैंने आज जो है ना काम किया है कि छुट्टियाँ चूँकि ख़त्म हो रही थी जॉब से, तो मैंने सोचा कि आज बहुत ज़्यादा कपड़े जो है ना वो प्रेस करके ना हैंग कर दिए जाएँ। तो ये आपको पीछे भी नज़र आ रहे होंगे मेरे ही ड्रेसेस हैं जो मैं मैंने आपको दिखाने हैं इंशाल्लाह। कुछ अम्मी के मैंने प्रेस किए हैं, ऐसा कुछ मैंने घर वालों के ना प्रेस कर लिए हैं। तो इसलिए मैंने सोचा कि चूना चूँकि मैंने मैंने ये काम किया है तो वीडियो रिकॉर्ड कर लेते हैं। अच्छा जी, आते हैं अगेन, मैं बहुत बातें करना शुरू हो जाती हूँ। आहो, अब आते हैं जी थर्ड ड्रेस की तरफ। ये है जी ऑरेंज और ब्लू का कॉम्बिनेशन। सबसे पहले मैं आपको इसकी फुल लुक दिखा देती हूँ। ये मैंने लिया था तो था रेडीमेड ना, स्टिच्ड मैंने लिया था, लेकिन मैं आपको ड्रेस डिज़ाइनिंग में चूँकि ये हेल्पफुल हो सकते हैं आइडियाज़, that's why कि अगर आपने ऐसा ड्रेस भी, मैंने बहुत लोगों को देखा है उन्होंने ना खुद सिलवा के भी ऐसा प्रिंट लिया हुआ है, ऐसा प्रिंट मार्केट में अवेलेबल था ऑरेंज और ब्लू कलर में। अच्छा जी, सबसे पहले तो जब मैंने ये लिया था तो इसके ऊपर ना ये ऑलरेडी कढ़ाई जो है ना ये हुई हुई थी, बहुत प्यारी, बहुत नीट जो है ना इसके ऊपर कढ़ाई हुई हुई है। ये क्या लगा हुआ है, इस धागे को उतार लेंगे। अच्छा जी, अब मैं आपको ना इसका आइडिया देती हूँ कि एक तो कॉम्बिनेशन आप चेक करें कि ऑरेंज और ब्लू का कॉम्बिनेशन हमेशा बहुत अच्छा लगता है, और यही है इसके साथ ऐसा ही दुपट्टा है इसका और प्लेन ट्राउज़र है, because obviously फिर सारे ही ऑरेंज ऑरेंज हो जाना था। ट्राउज़र कैसा है? ट्राउज़र ये है जी, मैं आपको खोल के अभी निकाल के दिखाती हूँ। इसके साथ पैच भी लगा हुआ है। अच्छा, अब यहाँ पे ना ये जो चीज़ है ये बहुत अच्छी लग सकती है कि अगर ये टसल्स नुमा जो है ना ये चीज़ें, I think so शायद तीन होंगे यहाँ पे और एक गिर गया होगा, या मुझे लगता है दो ही थे, हर मुझे इतना याद नहीं है। अच्छा, ये कढ़ाई हुई हुई है। अब इसका स्टाइल क्या है, ये तीन चुनट्स लगी हुई हैं, अगर आपको क्लियरली विजिबल हो ना तो ये एक चुनट है, ये एक है और ये एक है, ये तीन चुनट्स लगी हुई हैं इसके ऊपर। चुनट वाला जो फ्रॉक होता है ना, ये बेसिकली फ़्रॉक है ना, that's not shirt. तो यहाँ पे भी आपको चुनट्स विजिबल हैं। अच्छा, स्लीव्स की तरफ अगर हम आते हैं तो स्लीव्स भी यही प्रिंटेड हैं और एंड में ना इनका ये ब्लू कलर और पाइपिंग भी ब्लू कलर की पूरे ड्रेस पे हुई हुई है, ठीक है। ब्लू कलर की पाइपिंग बहुत अच्छी लगती है, तो ये पाइपिंग हुई हुई है जी। अब आते हैं जी इसके ये स्टाइल की तरफ, मैं आपको बेड पे रख के दिखाती हूँ जी गाइस। तो ये है जी गाइस, तो अब आपको प्रॉपरली चुनट्स भी जो है ना वो विजिबल होंगी, ये तीन, ठीक है। और ये फ़्रॉक का सारी ये फ़्रॉक की लुक है, ए लाइन फ़्रॉक बना हुआ है और एंड पे फिर अगेन ब्लू है और एंड पे फिर जो है ना ये स्मॉल टसल्स जो है ना ये लगे हुए हैं, ठीक है। ऑब्वियसली एक तो गिर गए होंगे मुझे लग रहा है, जो कि अब मैं नोट कर रही हूँ। तो ये है जी ड्रेस, ठीक है। ट्राउज़र की बात करते हैं, ट्राउज़र जो है प्लेन कलर में है, ऑफ वाइट कह लें या लाइट सा कलर है इसका, जो इसका बेस कलर है ना बेसिकली फ्लावर्स का, वो इसके अंदर है और ये एंड पे पैच लगा हुआ है, तो इस पैच से भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, लुक अच्छी होगी है ड्रेस की और बिल्कुल प्लेन भी नहीं है ना ट्राउज़र, तो फिर इस पैच की वजह से अच्छा हो गया, ठीक है। आप लोग ये इस तरह का कर सकते हैं कि ये लगवा लें, ठीक है।
और इसका दुपट्टा जो है बहुत मज़े का, बहुत अच्छा टेक्सचर है दुपट्टे का, रेशमी है लेकिन संभलने वाला रेशमी है। आपको आइडिया होगा कि कुछ ना संभलने वाले रेशमी भी होते हैं। <laughs> और ये देखें जी, ये साथ प्रिंटेड ही है, जैसा इस शर्ट के अंदर प्रिंट है और इसके बॉर्डर जो है ना दुपट्टे का वो ब्लू है, तो बहुत अच्छा लगता है इस तरह का कॉम्बिनेशन भी। आप इसको इस तरह जो है ना स्टिच करा सकते हैं और साथ ट्राउज़र ऐसा मैच कर सकते हैं। तो चलें जी, ये थर्ड ड्रेस है। अब चलते हैं फोर्थ ड्रेस की तरफ। और मुझे लग रहा है कि वीडियो लंबी होगी, इसलिए इंशाल्लाह मैं इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करूँगी।